राम राम। आज के इस वीडियो में हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय एक Arjun Vishad Yogo का श्लोक पाँच संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित सीखेंगे। पहला चरण ध्री। ध्री में ध आधा है और नीचे जो मात्रा है वो री से ऋषि की है। ध्री के साथ आधा षटकोण वाला धृष, ट में अ मिक्स करेंगे धृष्ट केतुष, तू के साथ आधा श, धृष्ट केतुष, चे की ती की की मात्रा छोटी है, लंबा नहीं खींचना। ता और न में अ मिक्स करेंगे, चे की ता न, न में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, चे की ता न ह। पहला चरण रिपीट, धृष्टकेतुश्चेकितानः। दूसरा चरण काशी, शी की मात्रा छोटी, लंबा नहीं खींचना। ज के साथ आधा श, काशी राजश, च में अ मिक्स करेंगे च, वी की मात्रा बड़ी है, लंबा खींचना है। य के ऊपर जो आधार है उसको वी के साथ पढ़ेंगे वीर, य में अ मिक्स करेंगे वीर्य, वा के साथ आधा न वान, वीर्यवान। दूसरा चरण रिपीट, काशीराजश्च वीर्यवान। पहला और दूसरा चरण साथ में, धृष्टकेतुश्चेकितानः काशीराजश्च वीर्यवान। तीसरा चरण पुरु, रू की मात्रा यहाँ पर छोटी है, पुरुजित, जी के साथ आधा त, पुरुजित, कु मात्रा के अंदर जो आधा ना है उसको कु के साथ पढ़ेंगे कुन, त में अ की मात्रा, तो क्या बना कुंती, पुरुजित कुंती, भोज के साथ आधा श भोजश, च में अ मिक्स करेंगे च। तीसरा चरण रिपीट, पुरुजित कुंती भोजश्च। चौथा चरण श पे ऐ की मात्रा शई, आधा ब शैब, य के साथ आधा श, शैब्यश, च में अ मिक्स करेंगे च, नर, न और र दोनों अक्षर पूरे हैं, दोनों में अ मिक्स करेंगे नर, पू के साथ में अंग है, मतलब वो पू पे आधे न की बिंदी लगाएगा, पुंग और ग व दोनों अक्षर पूरी, दोनों में अ मिक्स करेंगे पुंगव, व में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, पुंगवः। चौथा चरण रिपीट, शैब्यश्च नरपुंगवः। तीसरा और चौथा चरण साथ में, पुरुजित कुंती भोजश्च शैब्यश्च नरपुंगवः। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, धृष्टकेतुश्चेकितानः काशीराजश्च वीर्यवान् पुरुजित कुंतीभोजश्च शैब्यश्च नरपुंगवः।
एक बार फिर से, धृष्टकेतुश्चेकितानः काशीराजश्च वीर्यवान् पुरुजित् कुन्तिभोजश्च शैब्यश्च नरपुंगवः। श्लोक का अर्थ देखते हैं। इस, इससे पिछले श्लोकों में हमने सुना था कि दुर्योधन अपने आचार्य द्रोणाचार्य के पास जाकर पांडव रचना, जो पांडवों की सेना है, जो व्यूह रचना से खड़ी हुई है, उसको दिखाते हुए द्रोणाचार्य को बोलते हैं कि पांडवों की सेना में बड़े बड़े शूरवीर हैं, उनके बड़े बड़े धनुष हैं और जो महारथी हैं वो युद्ध में भीम और अर्जुन के समान हैं। उनमें से कुछ महारथियों का नाम बताते हुए पिछले श्लोक महारथियों का नाम बताते हुए दुर्योधन ने बताया कि युयुधान, राजा विराट और महारथी द्रुपद पांडवों की सेना में हैं। अब आज के श्लोक में किन महारथियों का नाम बता रहे हैं दुर्योधन अपने आचार्य द्रोणाचार्य को, उसको सुनते हैं। धृष्टकेतुष, धृष्टकेतुष इसमें आदर्श शब्द को जोड़ रहा है तो धृष्टकेतुः यानी धृष्टकेतु, चेकितानः चेकितान, काशी राजश, इसमें भी आदर्श राजे के बाद का विसर्ग हटके और जो शब्दों को जोड़ रहा है उससे बना है आदर्श, तो काशी राजः यानी काशी राज भी है, काशी राजश्च च यानी और, वीर्यवान यानी पराक्रमी, पुरुजित, पुरुजित यानी पुरुजित, कुंती भोजश्च आदर्श कुंती भोजः और च इन दो शब्दों को जोड़ रहे हैं, कुंती भोजः यानी कुंती भोज जो दोनों भाई हैं, च यानी और, शैब्यश्च आदर्श शैब्य की बात का विसर्ग हट के आया है तो शैब्य यानी शैब्य भी है, नर पुंगवः नर यानी मनुष्य, पुंगव श्रेष्ठ जो मनुष्यों में श्रेष्ठ हैं। अर्थ क्या निकला? धृष्टकेतु और चेकितान तथा पराक्रमी काशीराज भी हैं, पुरुजित और कुंती भोज जो दोनों भाई हैं तथा मनुष्यों में श्रेष्ठ शैब्य भी है। अब अगले श्लोक में दुर्योधन अपने आचार्य को बची हुई पांडवों की सेना के महारथियों के बारे में बताएंगे। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं। नारायण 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 नारायण।